हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel current affairs logics में। तो फ्रेंड्स, आज हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं जिसमें हम कवर करने वाले हैं मई के सभी इंपॉर्टेंट days और उनकी Themes. सो देखिए, आपका मई मंथ एंड हो गया है, तो इसलिए हम पूरे मई मंथ के, मई महीने के सभी इंपॉर्टेंट days को कवर करेंगे और days के साथ साथ हम देखेंगे कि 2024 में उन सभी days की क्या Themes रही है, क्योंकि हमारे एग्जाम में जो है अक्सर थीम से भी क्वेश्चन बन जाता है। और अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है इन days को याद करने में तो चिंता ना करें, यहाँ पे हम सभी इंपॉर्टेंट days को आपको मेमोरी ट्रिक्स से याद कराएंगे। बहुत ही आसान ट्रिक्स हम आपको बताएंगे ताकि सभी इंपॉर्टेंट days जो है वो आपको इसी वीडियो में याद हो जाए। क्लियर हो गया फ्रेंड्स? तो सबसे पहले हम सभी इंपॉर्टेंट days कवर करेंगे, फिर हम कुछ क्वेश्चंस आप लोगों को कराएंगे ताकि हम अपनी ट्रिक्स को रिवाइज भी कर सकें। पीडीएफ भी इसका मिल जाएगा आप लोगों को हमारे टेलीग्राम चैनल से, current affairs logics नाम है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप ज्वाइन कर लें। सो वहाँ से आपको इस वीडियो की पीडीएफ भी मिल जाएगी। तो आइए फ्रेंड्स, आज के देखिए इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं। तो इस तरह से टेबल वाइज हम सभी इंपॉर्टेंट days को कवर करेंगे और याद करेंगे। पहले देखिए, मई महीने की बात करें तो हमारी डेट तो हर एक महीने में दोबारा से आ जाती है, तो हम कैसे उस डेट को याद कर रहे हैं, तो हमें हर एक महीने के लिए कुछ ना कुछ हिंट लेनी होती है ताकि हम उस डेट को याद कर सकें। सब अगर हम मई महीने की बात करते हैं तो मई के लिए हम हिंट क्या ले सकते हैं, एक तो ले सकते हैं मैं, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें मई को हम लिखते हैं ऐसे हिंदी में और इसमें हम अगर हम आकर डंडा और लगा दें तो क्या बन गया ये माई यानी माँ, ठीक है। तो माई, माँ, मैं, ये हम जो है वो हिंट ले सकते हैं मई महीने से, ठीक है। अब आपको याद रखना है कि हमें हिंट क्या लेनी है, ठीक है। तो हर एक महीने के लिए कुछ ना कुछ मैं आपको हिंट बताती हूँ, उसी हिंट से हमें सारी ट्रिक्स रिलेट करनी है। सबसे पहले आ जाते हैं फर्स्ट में वेरी इंपॉर्टेंट डे, जो कि है इंटरनेशनल लेबर डे, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, फर्स्ट ऑफ मे को ही मनाते हैं। क्यों मनाते हैं? To spread awareness about labours right and mark their achievements. तो लेबर्स यानी मजदूरों के जो राइट्स हैं, जो उनके अधिकार हैं, उसके बारे में अवेयरनेस स्प्रेड करना और जो भी उन्होंने अचीवमेंट देके हासिल करी है उसको चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है फ्रेंड्स। कौन सा दिन? इंटरनेशनल लेबर डे मनाते हैं। सो अब देखिए हम इसको याद कैसे करेंगे। याद करने की ट्रिक हम ये ले सकते हैं, देखिए जब भी हम पढ़ाई नहीं करते हैं ना, जैसे हम पढ़ाई में कुछ भी आनाकानी करते हैं, सो हमारी माई यानी हमारी माँ सबसे पहले हमें क्या बोलती हैं कि पढ़ोगे नहीं तो क्या मजदूर बनोगे, लेबर का काम करोगे, है ना, क्योंकि भाई पढ़ाई नहीं करोगे तो जॉब किससे मिलेगी, आगे कैसे बढ़ोगे तो फिर मजदूरी करनी पड़ेगी। सो माई का ये पहला ही डायलॉग होता है। सो देखिए मई से कौन सा महीना हो गया, मई का महीना हो गया, और पहले से क्या हो गया हमारा, कौन सी डेट हो गई, फर्स्ट से फर्स्ट तारीख हो गई। तो इस तरह से जो है हम इसको ईजिली रिलेट कर सकते हैं इंटरनेशनल लेबर डे को। ठीक है फ्रेंड्स, क्लियर हो गया, याद हो गई होगी ये हिंट। तो चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं सेकेंड ऑफ मे।
सेकेंड मई को आता है वर्ल्ड ट्यूना डे। ट्यूना की बात करती हैं तो ट्यूना क्या है, एक फ़िश है, देखिए एक मछली है देखिए ट्यूना। और ट्यूना है rich in omega and vitamin B twelve three and it also contain minerals protein among other advantage को काफ़ी ये रिच होती है, इसमें विटामिन बी ट्वेल्व अच्छी मात्रा में होता है, बी थ्री होता है, ओमेगा में होता है और इसमें कई सारे मिनरल्स प्रोटीन्स भी जो है कंटेन होते हैं। ठीक है, तो लोगों को पता नहीं होता है कि इस फ़िश के बारे में, तो लोगों को समझाया जाता है, उनको बताया जाता है। अब देखो याद कैसे कर सकते हैं, तो ट्यूना में अगर हम लें तो टी यू आ रहा है, तो टी यू से हम टू को ईजिली रिलेट कर सकते हैं, टू तो टू तो हमारी डेट यहाँ से रिलेट हो गई। अब ट्यूना क्या है, एक फ़िश यानी मछली है, तो मछली यानी म, और माँ से कौन सा महीना हो गया हमारा, मे मंथ हो गया। तो सेकेंड ऑफ मे को कौन सा दिन हो गया, वर्ल्ड ट्यूना डे हो गया। हो गया फ्रेंड्स क्लियर। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं थर्ड ऑफ मे। थर्ड मे को मनाते हैं प्रेस फ्रीडम डे। ठीक है, इस दिन मनाया जाता है प्रेस स्वतंत्रता दिवस। और इसकी थीम क्या है देखिए, इस बार की 2024 की थीम है a press for the planet, journalism in the face of the environmental crisis. ठीक है, तो ये इसकी जो है वो थीम रही है। अब देखो हम इसको याद कैसे करेंगे, तो देखिए प्रेस की बात करें, जो जो हम घर में प्रेस करते हैं, तो अगर हम उसकी शेप अगर आप देखोगे तो उसकी शेप कैसी होती है, इस तरह से उसकी शेप होती है ना, मतलब इस एक तरीके से ट्रायंगुलर उसकी शेप लगती है देखने में अगर आप उसके सरफेस देखोगे। और ट्रायंगल में कितने साइड्स होती हैं, तीन साइड्स होती हैं। और घर में ज़्यादातर प्रेस करता कौन है कपड़ों पे, आप सभी जानते हैं कि घर में सबसे ज़्यादा प्रेस हमारी माई ही करती है, हमारी माँ करती हैं। सो माई यानी कौन सा महीना हो गया, मे मंथ हो गया। तो थर्ड मे को कौन सा दिन हो गया, प्रेस फ्रीडम डे। तो प्रेस से हमने सारी जो हिंट है, इस ट्रिक है, उसको कवर किया है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट आता है हमारे important day fourth of May, जिस दिन मनाते हैं इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे, अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमक दिवस मनाते हैं। और इस दिन को क्यों मनाते हैं देखिए, to pay respect to those fire fighting expert who have lost their life in the line of duty. Fire fighters जो होते हैं ना, देखिए कहीं भी आग लग जाती है तो फायर फाइटर्स आते हैं तो वो अपनी लाइफ को रिस्क में डालते हैं हमारी लाइफ को सेव करने के लिए, तो उनको रिस्पेक्ट देने के लिए जो है ये दिन मनाया जाता है। फोर्थ ऑफ मे को एक और इंपॉर्टेंट डे होता है, हम दोनों को इकट्ठा याद करेंगे। तो पहले हम देख लेते हैं कौन सा डे है, कोल माइनर्स डे, जिसे हम कहते हैं कोयला खनिक दिवस। जो लोग कोल माइनर्स होते हैं, जो को माइंस में काम करते हैं, देखिए उनको उनकी लाइफ बहुत ज़्यादा रिस्की होती है, तो उनका जो कंट्रीब्यूशन होता है ना हमारी एनर्जी डिमांड को पूरा करने में, जो उनका योगदान होता है, इस दिन उसको हाईलाइट किया जाता है, ठीक है, चिन्हित किया जाता है। तो ये भी चार मई को मनाते हैं, दोनों को हम एक साथ याद करेंगे। तो आप कैसे इसको याद करोगे, जैसे मान लीजिए कोल है, है ना, को, कोल की खदानें हैं जो, उसमें मान लीजिए आग लग गई। अब आग लग गई तो बुझाने कौन आएंगे भाई, फायर फाइटर्स जो है उस आग को बुझाने के लिए आएंगे। तो फायर फाइटर्स जो है वो आग बुझाने आ गए। अब आग जो लगी थी ना वो चारों तरफ से लगी थी, ठीक है, माइंस में चारों तरफ से लगी थी, तो चारों तरफ यानी चारों से क्या बन गया, चार। माइंस देखो, माइंस में मैं आ रहा है तो मैं से कौन सा महीना हो गया, मई महीना हो गया, ठीक है। तो चार मई को दोनों इंपॉर्टेंट डे हो गए, कोल माइनर्स डे और इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे। यहाँ तक फ्रेंड्स आपका क्लियर हो गया होगा। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डे की, फिफ्थ ऑफ मई। पाँच मई को मनाते हैं इंटरनेशनल लाफ्टर डे, अंतर्राष्ट्रीय हंसी दिवस। हर एक देखिए, हर एक साल ये पाँच मई को नहीं होता है, आपको इसको याद रखना है कि ये जो दिन होता है ये मई के पहले संडे को मनाते हैं। जो भी पहला रविवार होता है मई के, उस दिन इसको मनाया जाता है। इस दिन की शुरुआत करी थी डॉक्टर मदन कटारिया ने, जो कि world wide laughter yoga movement के फाउंडर हैं। इन्होंने इसकी शुरुआत करी थी 1998 में। तो तब से जो है मई के पहले रविवार को मनाया जाता है इंटरनेशनल लाफ्टर डे। सो ऐसे दिन ना आप लोगों को थोड़ा सा ना इसमें एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के इनको याद रखने हैं, क्योंकि इनकी कोई डेट फिक्स नहीं होती है। नेक्स्ट बात करते हैं वर्ल्ड अस्थमा डे की। तो इसकी डेट भी देखिए कोई फिक्स नहीं होती, मई के पहले ट्यूसडे को, जो भी मई का पहला मंगलवार होता है उस दिन आता है वर्ल्ड अस्थमा डे। इस साल ये मनाया कब गया है, सात मई को मनाया गया। थीम क्या रही इसकी, तो थीम एग्जाम में आ सकती है। देखिए इसकी काफ़ी इंपॉर्टेंट थीम है, तो एग्जाम में पूछ सकते हैं कि वर्ल्ड अस्थमा डे की 2024 में थीम क्या रही, अस्थमा एजुकेशन एम्पावर्स, ठीक है, ये इसकी थीम रही है, याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट आता है हमारा सेवेंथ ऑफ मई को वर्ल्ड एथलेटिक्स डे, विश्व एथलेटिक दिवस, और इसकी भी थीम इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड माइल चैलेंज। तो ये इसकी रही है 2024 की थीम। अब देखो फ्रेंड्स, इसको हम याद कैसे करेंगे, बहुत इजी है देखो याद करना। अगर मान लीजिए एथलेटिक्स की बात करें तो आप ऐसा खुद को रिलेट कर सकते, कोई भी अपने आप को यहाँ पे रिलेट कर सकता है कि मैं, मैंने ये सपना देखा था कि मैं इन फ्यूचर में एथलेटिक फील्ड में जाऊँगा, तो मैं से हमने क्या कहा, मई का महीना बनाया। और एथलेटिक्स का जो हम सपना देख रहे थे वो हम सातों दिन ही देख रहे थे, है ना। रोज़ हमारे कोई सपना आता था कि हाँ हम इन फ्यूचर में एथलेटिक्स फील्ड में जाएंगे, तो पूरे वीक हम सपना देख रहे थे। या आप कह लीजिए एथलेटिक्स बनने के लिए आपको पूरे हफ्ते मेहनत करनी होगी, सातों दिन मेहनत करनी होगी। तो डेट भी रिलेट हो गई, सेवेंथ ऑफ मे रिलेट हो गई। यहाँ तक अच्छे से आपको सारे दिन याद हो गए होंगे। तो चलिए बात करते हैं अगले days की। तो नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट डे है सेवेंथ ऑफ मे को मनाते हैं बी आर ओ रेजिंग डे। जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है ना, उसका स्थापना दिवस मनाया जाता है सात मई को, और इस बार इन्होंने अपना मनाया है सिक्सटी फिफ्थ रेजिंग डे। ये पूछ सकते हैं एग्जाम में कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने 2024 में कौन सा स्थापना दिवस मनाया है, सिक्सटी फिफ्थ।
बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की देखिए स्थापना हुई थी 7 मई 1960 को, 1960 को। हेडक्वार्टर जो है इसका न्यू दिल्ली में है। इसने दो प्रोजेक्ट अपने शुरू करे थे मई 1960 में। कौन से थे? एक तो ईस्ट में शुरू किया था प्रोजेक्ट तस्कर और वेस्ट में शुरू किया था प्रोजेक्ट वीकन। तो 7 मई को इसकी स्थापना होती है, इसलिए हर एक साल मनाते हैं बीआरओ का रेजिंग डे 7 मई को। तो ये आपको ऐसे डायरेक्ट याद रखना है। तो हम बात करते हैं अगले इंपॉर्टेंट डे की। नेक्स्ट हमारे days हैं, देखिए 8 मई को दो इंपॉर्टेंट डे हैं, दोनों ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, अच्छे से इनको कवर करेंगे। पहला है वर्ल्ड रेड क्रॉस डे, विश्व रेड क्रॉस दिवस। सो इसकी जो थीम रही है देखिए 2024 की, वो है I give with joy and the joy I give is a reward. ठीक है, तो ये तो इसकी थीम रही। सेकंड बात करें वर्ल्ड थैलेसीमिया डे की, तो थैलेसीमिया डे की थीम क्या रही? Empowering life, embracing progress, equitable and accessible thalassemia treatment for all. तो ये इसकी रही थीम। दोनों दिन हमारे इंपॉर्टेंट हैं, अच्छे से इनको याद भी करना है। देखिए अच्छा, अगर हम थैलेसीमिया की बात करते हैं तो ब्लड की कमी से जो है फ्रेंड थैलेसीमिया होता है। और ब्लड का कलर कैसा होता है? देखो रेड कलर होता है और रेड के साथ इसमें क्रॉस आ रहा है। अगर हम क्रॉस ऐसे बनाएं और क्रॉस को थोड़ा सा हम इसको कंप्लीट मिला दिए तो कौन सी डेट बन गई हमारी? 8 बन गई। तो क्लियर हो गया। देखो तो डेट हमारी क्रॉस से हमने बना ली 8 और रेड क्रॉस में रेड, रेड का मतलब रेड कलर का क्या है? ब्लड है। और ब्लड की कमी से कौन सा देखिए रोग हो रहा है? थैलेसीमिया रोग हो रहा है। अब हमें रिलेट करना है महीना, मंथ हमें रिलेट करना है। तो थैलेसीमिया में देखो आ रहा है मियाँ, ठीक है, और मियाँ यानी मियाँ से कौन सा महीना हो गया? मई महीना हो गया। तो क्लियर हो गए, हमने दोनों दिन को इकट्ठा याद कर लिया है। 8 मई को दो इंपॉर्टेंट डे होते हैं, वर्ल्ड रेड क्रॉस डे और वर्ल्ड थैलेसीमिया डे। नेक्स्ट बात करते हैं वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस। ये दिन देखो एग्जैक्ट इसको मनाते हैं मई के सेकंड सैटरडे, जो मई का देखिए दूसरा शनिवार होता है उस दिन ये मनाते हैं। और 2024 में ये आया है इलेवेंथ ऑफ मई को। ठीक है, तो एग्जैक्ट डेट मत इसकी याद कर लेना, लेकिन इसकी थीम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। आप लोग उससे थीम पूछ सकते हैं क्योंकि वन वर्ड की थीम है, वेरी इंपॉर्टेंट। इंसेक्ट इसकी थीम रही। क्यों मनाते हैं देखिए इस दिन? तो जो माइग्रेटरी बर्ड्स होती हैं, जो प्रवासी पक्षी होते हैं, उनको बचाने के लिए, उनके हैबिटेट जो उनका प्रवासन है उसको बचाने के लिए हम इस दिन को मनाते हैं। सबसे पहली बार ये मनाया गया था 1993 में, 1993 में। तो इसकी मैं कोई ट्रिक नहीं बता रही क्योंकि ये फिक्स डेट नहीं है इस दिन की, इसलिए। नेक्स्ट आ जाते हैं नेशनल टेक्नोलॉजी डे, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस। 11 मई को जो है ये दिन मनाया जाता है नेशनल टेक्नोलॉजी डे। और इसकी थीम क्या रही? From schools to startups, igniting young minds to innovate. ठीक है, ये इसकी जो है वो थीम रही है।
तो देखो इसे हम कैसे याद करेंगे। अच्छा, टेक्नोलॉजी की बात करें तो आजकल बच्चे तो बहुत जल्दी देखो टेक्नोलॉजी सीख जाते हैं, एकदम सीख जाते हैं, उन्हें सिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन अगर हम अपनी माई की बात करते हैं तो माई भी अब देखिए धीरे धीरे करके टेक्नोलॉजी सीख रही हैं। पहले वो कीपैड फ़ोन चला रही थी, अब टच वाले फ़ोन यूज़ कर रही हैं, इंस्टा चला रही हैं, फेसबुक चला रही हैं, यूट्यूब वीडियोज़ भी बना रही हैं। तो माई भी क्या है, एक एक करके जो है टेक्नोलॉजी सीख रही हैं। एक एक से हमारा कौन सी डेट होगी, ग्यारह मई से हमारा मंथ हो गया मई का महीना, और टेक्नोलॉजी से हो गया national technology day. Clear friends, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। सो बारह मई को देखिए दो इंपॉर्टेंट डे होते हैं। पहला है international day of plant health, पादप स्वास्थ्य का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, जिसकी थीम है plant health safe trade digital technology. Next important day है बारह मई को इंटरनेशनल नर्स डे। देखिए अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस भी इस दिन मनाते हैं, जिसकी थीम है our nurses our future the economic power of care. International nurse day के दिन जो है फ्लोरेंस नाइटिंगेल जो है उनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है, जिनको कहा जाता है फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग। जो अंतर्राष्ट्रीय नर्सिंग है उसकी फाउंडर कहते हैं फ्लोरेंस नाइटिंगेल को, उनके जन्मदिन के अवसर पर मनाते हैं इंटरनेशनल नर्स डे। अब देखो दोनों इंपॉर्टेंट डे है जिसको हम एक साथ याद करेंगे। अच्छा, जैसे प्लांट की बात करें तो जो हमारी माई है ना, वो प्लांट से बहुत प्यार करती है, उनके हेल्थ पर पूरा ध्यान देती हैं, जैसे कि एक नर्स अपने पेशेंट पे ध्यान देती है। तो ठीक है, यहाँ से हमने नर्स को भी रिलेट कर लिया, जिससे हमारा इंपॉर्टेंट डे भी रिलेट हो जाएगा। कैसे ध्यान दे रही हैं, पूरे बारह बारह घंटे तक पूरे अच्छे से उसकी टेक केयर कर रही हैं, देख रही हैं कि कोई नुकसान तो नहीं हो रहा, अच्छे से उसमें खाद डाल रही हैं, पानी दे रही हैं टाइम पे। तो माई बहुत अच्छे से प्लांट की हेल्थ पे ध्यान दे रही हैं। तो plant health, international day of plant health, nurse की तरह इंटरनेशनल नर्स डे कौन ध्यान दे रही हैं, माई, यानी मई का महीना, कितने घंटे तक, बारह घंटे तक, यानी बारह मई। क्लियर हो गया बारह मई को दोनों इंपॉर्टेंट डे। चलिए नेक्स्ट आता है fifteenth of May international day of families, परिवारों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। थीम है इसकी फैमिलीज एंड क्लाइमेट चेंज। तो देखिए ये मिड होता है, है ना, मिड वाली डेट और लास्ट वाली डेट, स्टार्टिंग वाली डेट। वैसे तो ये बिना ट्रिक के आप याद करने की कोशिश करें, आप ऐसे रिलेट कर लो चलो इसको कि मई का महीना आ गया तो हमने क्या सोचा है कि चलो मई कि अपने परिवारों के साथ, अपने पूरे परिवार के साथ एक गेट टुगेदर करते हैं, ठीक है। तो हमने क्या सोचा है कि हम मिड में, यानी पंद्रह, मिड मिड तारीख हो गई पंद्रह, कि महीने के मिड में हम क्या करेंगे, फैमिली के साथ गेट टुगेदर करेंगे। तो फैमिली के साथ यानी इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज़। उसके बाद देखिए सोलह मई को आता है इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट, प्रकाश का अंतर्राष्ट्रीय दिवस।
इस दिन देखिए पहला laser operation, successful laser operation हुआ था कब? 1960 में, और किया था एक फिजिशियस्ट और इंजीनियर थे थियोडोर मेमन। इन्होंने पहला सक्सेसफुल ऑपरेशन किया था लेज़र से। तो इसी दिन को इसी दिन की एनिवर्सरी के रूप में मनाते हैं इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट। अब देखिए 16 मई को एक और इंपॉर्टेंट डे होता है, इसको हम साथ में याद करेंगे। पहले डे देख लेते हैं कौन सा है, नेशनल डेंगू डे, राष्ट्रीय डेंगू दिवस मनाते हैं इस दिन, ठीक है। सो थीम क्या है इसकी? Dengue prevention our responsibility for a safer tomorrow. तो ये इसकी रही 2024 की थीम। अच्छा, हम जब हम 16 के हो गए ना, तो 16 के होने पे हमारी माई हमसे क्या बोलती हैं कि आप बाहर जाओ, अपनी लाइफ को देखो। तो लाइफ से हम रिलेट करेंगे लाइट, है ना, लाइफ लाइट। लेकिन बाहर जाते समय अपने आप को मच्छर से भी बचाओ क्योंकि डेंगू हो सकता है, है ना। सो अपने आप को आपको बचाना भी है मच्छर से, तो डेंगू ना हो उसके लिए। तो ये हमारी माई जो है हमें सजेशन दे रही हैं। तो 16 के होने पे मई से क्या हो गया, मई का महीना हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं, देखिए 17 मई world telecommunication and information society day, जिसकी थीम रही digital innovation for sustainable development. अब देखो इसे हम एक और इंपॉर्टेंट डे के साथ में रिलेट करेंगे। पहले वो इंपॉर्टेंट डे देखते हैं। 17 मई को वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे भी होता है, विश्व उच्च रक्तचाप दिवस। तो जब हम ज़्यादा टेंशन लेंगे, बीपी हाई होगा, तो वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा क्या बन सकता है, खतरा बन सकता है। और इसकी थीम क्या रही, measure your blood pressure accurately, control it, live longer. ठीक है, तो ज़्यादा टेंशन भी लेना नहीं चाहिए, जो हमारे लिए, हमारी हेल्थ के लिए वो बहुत खतरा हो सकता है। तो खतरा से इजीली रिलेट हो जाएगा 17। ठीक है, ज़्यादा टेंशन लेंगे खतरा हो सकता है, यानी 17। तो हम, हमें क्या करना चाहिए, टेलीकम्युनिकेशन से हम कम्युनिकेशन कर सकते हैं कि हम अपनी जो, कई बार ऐसा होता है कि हम अपनी प्रॉब्लम्स ना सोचते रहते हैं, बहुत ज़्यादा उससे टेंशन लेते हैं। हमें क्या करना चाहिए, कम्युनिकेट करना चाहिए, है ना। तो हम वो चीज़ कम्युनिकेशन किससे करें, अपनी माई से करें, है ना। हम माई के साथ बैठ के कम्युनिकेट करें, उनसे बात करें, अपनी प्रॉब्लम्स को शेयर करें, ताकि हम उस खतरे से बच सकें, हमें टेंशन ना हो। तो कम्युनिकेट से देखिए टेलीकम्युनिकेशन डे हो गया, मई से हमें करना है, यानी 17 मई हो गया। दोनों दिन याद हो गए। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे। 17 मई को इस बार मनाया गया है नेशनल एंडेंजर्ड स्पीशीज़ डे, राष्ट्रीय लुप्त प्राय प्रजाति दिवस। ये जो है मई के तीसरे फ्राइडे को मनाते हैं, इसलिए इसकी डेट हमें याद नहीं करनी। जो मई का तीसरा देखिए शुक्रवार होता है, उस दिन ये दिन मनाया जाता है। तो इसकी थीम याद रखिएगा, ये पूछ सकते हैं एग्जाम में, सेलिब्रेट सेविंग स्पीशीज़। नेक्स्ट देखिए आता है eighteen of May, world AIDS vaccine day, विश्व एड्स वैक्सीन दिवस मनाते हैं एटीन्थ ऑफ मे को।
इस दिन देखिए अवेयरनेस क्रिएट की जाती है अबाउट एड्स के बारे में। एड्स यानी acquired immunodeficiency syndrome. So AIDS के बारे में जो है इस दिन अवेयर किया जाता है। सो अब देखिए जब हम 18 साल के हो जाते हैं, 18 साल के होने पे क्या होता है, हमारी वोटिंग एज खुल जाती है, हमारे अंदर एक समझ भी हो जाती है विकसित थोड़ा सा। तो हम एड्स के बारे में जो है अब उस टाइम हमारी माई जो है हमें क्या कर रही हैं, एड्स के बारे में जो है वो समझा रही हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमें याद रखना है। और देखो ये यहाँ पे डेट हमें चेंज करनी है क्योंकि इंटरनेशनल म्यूज़ियम डे जो है ये भी 18 मई को ही मनाते हैं। तो अब हम अपनी म्यूज़ियम्स यानी जो हमारी हेरिटेज हैं उनके बारे में भी समझ सकते हैं 18 साल के होने पे। इंटरनेशनल म्यूज़ियम डे की थीम क्या रही, museums for education and research. ठीक है, तो दोनों दिन को हमें एक साथ याद रखना है। आते हैं नेक्स्ट पे, 20 मई को भी दो इंपॉर्टेंट डे है। एक है वर्ल्ड बी डे, विश्व मधुमक्खी दिवस, जिसकी थीम है be engaged with youth. Second है वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे, जिसकी थीम है सस्टेनेबिलिटी। दोनों दिन की थीम इंपॉर्टेंट है, देखो अच्छे से याद रखना। जिसकी थीम छोटी होती है ना वो एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट होती है, आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। अब देखो याद कैसे करेंगे, बहुत आसान तरीका है। हम बी से लेंगे तो जो बी है ना उससे हम क्या बना सकते हैं, 20 बना सकते हैं। क्लियर हो गया? तो 20 यानी हमारी डेट तो हो गई यहाँ से 20। अब देखो मधुमक्खी की बात करें, मान लो आपको एक मधुमक्खी ने डंक मार दिया, सबसे पहले किसकी याद आएगी भाई? सबसे पहले हमें माई की याद आएगी क्योंकि दर्द बहुत ज़्यादा होगा, दर्द में हमें सबसे पहले माँ की याद आती है। तो माई से क्या बन गया, मई का महीना बन गया। अब देखो जब एक मधुमक्खी होती है तो उसकी कोई आवाज़ नहीं आती, पता नहीं चलता, एक मधुमक्खी एकदम काट के भी भाग सकती है। लेकिन मान लो बहुत सारी मधुमक्खी का एकदम छत्ता कहीं से टूट गया, मधुमक्खी ही मधुमक्खी हो गई, तो बज़ ऐसे साउंड आएगी, तो उनका जो मीटर होगा ना वो बहुत ज़्यादा कैसा हो जाएगा, हाई हो जाएगा। जब बहुत सारी मधुमक्खी एक साथ आएंगी, मीटर से बन गया हमारा मेट्रोलॉजी डे। तो दोनों दिन हमें यहाँ से याद हो गए, वर्ल्ड बी डे और वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे। इसके बाद आता है 21 मई को भी दो इंपॉर्टेंट डे है, anti terrorism day. Anti terrorism day यानी आतंकवाद विरोधी दिवस, जिस दिन former prime minister Rajiv Gandhi की डेथ एनिवर्सरी होती है। 21 मई 1991 को इनकी डेथ हुई थी। 21 मई को ही इंटरनेशनल टी डे, अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस भी मनाती हैं, to create awareness about safe working conditions for the tea workers. जो भी चाय के बागानों में श्रमिक काम करते हैं, देखिए उनकी वर्किंग कंडीशन सेफ हो, उसके बारे में अवेयर कर दिया किया जाता है इस दिन। अब देखो कैसे हम इन दोनों दिन को इकट्ठा याद रखेंगे। 21 के होते ही देखो 21 साल एक मैनेजेबल एज होती है, तो हम बहुत अच्छे से चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। सो 21 के होने पे हमारी माई हमसे क्या बोल रही हैं कि सिर्फ चाय पीते रहोगे बैठे बैठे, ये बाहर जाकर देखो कि दुनिया में क्या चल रहा है, कितना लोग आतंकवाद का विरोध कर रहे हैं, तो इसके बारे में भी जानो, सीखो और आप भी जो है इसमें जो भी आपको लगता है आप भी अपने विचार दो। तो हमारी माई हमें समझा रही है कि सिर्फ चाय पीते मत रहो, इन सभी चीज़ों पर भी ध्यान दो। तो चाय पीते मत रहो, यानी इंटरनेशनल टी डे। 21 साल के होने पे माई समझा रही है तो 21 मई हो गया। इसके बाद देखिए 22 मई को आता है international day for biological diversity, जिसे कहते हैं जैविक विविधता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। और इसकी देखो थीम क्या रही है 2024 की, इसकी थीम रही be part of the plan. याद हम कैसे कर सकते हैं, देखो बायोलॉजिकल से ले सकते हैं, बायो, बायो से हो गया हमारा बाई, बाई मतलब हो गया हमारा 22, ठीक है। और जो हमारे घर में बाई आती हैं, यानी जो हमारे घर में देखें हाउस हेल्पर आती हैं, तो उस उनको हमारी माई समझा रही हैं विविधता के बारे में, डाइवर्सिटी के बारे में। तो ऐसे इसको आप रिलेट कर सकते हो, मई से मई का महीना हो जाएगा, तो हमें याद हो गई 22 मई की डेट। इसके बाद देखिए आता है तेईस मई वर्ल्ड टर्टल डे, विश्व कछुआ दिवस। और इसकी शुरुआत हुई थी कौन सी ईयर में, 2000 में। और इस बार इसका कौन सा एडिशन बनाया गया है, twenty fourth edition. So turtle की बात करें, कछुए की बात करें, तो कछुए और खरगोश की स्टोरी आपने सुनी होगी कि कछुआ जीत गया था, जबकि कछुआ इतना स्लो है, लेकिन उसने क्या किया, फोकस किया सिर्फ आगे बढ़ने पे। और कछुआ जो है ना बहुत शांत स्वभाव का जो है एनिमल है। सो देखिए कछुए की अगर हम बात करते हैं तो कछुए में ना कोई बैर नहीं, किसी से कोई गुस्सा नहीं होता है, कछुआ किसी के साथ तेईस में नहीं रहता है। तेईस का मतलब हो जाएगा तेईस हो गया। तो हमारी माई भी हमें यही समझाती हैं कि हमें किसी के साथ जो है वो तेईस में नहीं रहना चाहिए, किसी के साथ हमें गुस्से के साथ व्यवहार नहीं करना चाहिए। जैसे कछुआ शांत स्वभाव का है और आगे बढ़ता है अपनी ज़िंदगी में, ऐसे ही हमें भी आगे बढ़ना चाहिए। तो ऐसी शिक्षा हमें दे रही हैं माई। तो मई से हो गया हमारा कौन सा महीना, मई, तेईस यानी तेईस, तो तेईस मई को मनाती हैं वर्ल्ड टर्टल डे। यहाँ तक आपको सारी देखिए ट्रिक क्लियर हो गई होंगी। तो चलिए बात करते हैं अगले इंपॉर्टेंट डे की। 24 मई को आता है इंडियन कॉमनवेल्थ डे, भारतीय राष्ट्रमंडल दिवस, और इसकी थीम रही one resilient common future transforming our Commonwealth. तो इसे देखो कैसे याद करेंगे। अच्छा, अगर हम 24 को डेट को याद रखें तो 24 में 2 और 4 आए रहे हैं। अगर हम किसी एक इंसान की बात करेंगे तो उसमें हम किसी के साथ रिलेट नहीं कर पाएंगे। जैसे 2-4 इंसान एक साथ बैठे हैं तो हम उसमें कह सकते हैं कि 2-4 इंसान जो बैठे हैं उनमें से कुछ ना कुछ उनमें कॉमन बात हो सकती है, कोई ना कोई क्वालिटी ऐसी होगी 2-4 लोगों में एक तो ऐसी होगी जो सेम आ जाएगी निकल के, ठीक है, तो कॉमन हो जाएगी, तो कॉमनवेल्थ डे। 25 मई को देखिए हमारे कौन कौन से इंपॉर्टेंट डे है। एक है वर्ल्ड थायराइड डे, तो थायराइड डिसऑर्डर के बारे में इस दिन जो है अवेयरनेस फैलाई जाती है कि लोगों की हेल्थ को ये किस तरह से अफेक्ट कर सकता है। और 25 मई को ही इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रंस डे, अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस भी मनाती हैं, ठीक है। एक तो कौन सा दिन हो गया हमारा, थायराइड डे हो गया, दूसरा हो गया इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रंस डे।
दोनों को याद करेंगे हम। तो आप ऐसे रिलेट करो कि 25 साल में कोई आप गर्ल है जो कि मदर बन गई है, तो मदर यानी माई बन गई है, तो 25 मई तो यहाँ से इजीली रिलेट हो गया। और उन्हें क्या है, थायराइड की प्रॉब्लम है। तो 25 एज में वो मदर तो बन गई, लेकिन उन्हें थायराइड की प्रॉब्लम थी, जिसकी वजह से उनके जो बेबी हुआ है उसमें भी थायराइड के जो है सिम्टम्स आई हैं। क्योंकि बच्चे से मदर में काफ़ी चीज़ें जो हैं आप कह सकते हैं कि मदर से बच्चों में जाती हैं, जो भी मदर को प्रॉब्लम होती है, कई बार ऐसा होता है कि बच्चों को भी हो सकती है वो। तो थायराइड की प्रॉब्लम मदर को थी, उनके बच्चों को भी हो गई। तो चिल्ड्रन यानी बच्चे और अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस। उसके बाद देखिए 28 मई को आता है वर्ल्ड हंगर डे, जिसकी थीम क्या रही इस बार की, thriving mothers thriving world. So देखिए जब हमें भूख लगती है, जब हमें हमें हम हंग्री होते हैं तो हमें सबसे पहले किसकी याद आती है, माई की याद आती है, है ना। तो इससे हमारा क्या हो जाएगा, मई का महीना हो गया। तो 28 साल के हो गए, लेकिन फिर भी भूख लगने पे हमें अपनी माई की ही याद आती है। इसके बाद एक नेक्स्ट आते हैं ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई को दो इंपॉर्टेंट डे है। पहला है international day of United Nations peace keepers, संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। थीम क्या है इसकी, fit for the future, building better together. एक और इंपॉर्टेंट डे होता है इंटरनेशनल एवरेस्ट डे, जिसकी बात करें क्यों मनाते हैं, तो इस दिन सबसे पहले एवरेस्ट की जिन्होंने चढ़ाई करी थी तेनजिंग नोर्गे और एडमंड हिलेरी, ये दो पर्सन थे जिन्होंने सबसे पहले एवरेस्ट की चढ़ाई करी थी 1953 में। तो इनकी याद में जो है ये दिन मनाए जाते हैं। अब देखो इनको याद कैसे करेंगे, याद ऐसे आप कर लो कि यूएन के जो पीस कीपर्स हैं ना, उन्होंने अपने लिए एक, एक टारगेट सेट किया है कि मैं, मैं हम इसको रिलेट करेंगे कि मैं जो है 29 डेट को या जब 29 ईयर्स का हो जाऊंगा तो एवरेस्ट पे चढ़ाई करूंगा। तो उन्होंने अपने लिए टारगेट रखा है। तो मैं से क्या बन गया, मई का महीना 29 ईयर के होते 29 ईयर के होते ही उन्होंने टारगेट रखा है। तो 29 मई को दोनों इंपॉर्टेंट डे जो है हमारे कवर हो गए। इसके बाद बात करते हैं थर्टी फर्स्ट में, जो कि है मई का लास्ट दिन, जिस दिन मनाते हैं वर्ल्ड नो टोबैको डे, विश्व तंबाकू निषेध दिवस। सो तंबाकू हमारी हेल्थ को देखिए बहुत हार्म करता है, नुकसान देता है, तो लोगों को समझाया जाता है इसके बारे में। थीम इसकी है protecting children from tobacco industry interference. आप देखो मई माई जो है हमारी यानी माँ हमारी शुरुआत में क्या बोल रही थी कि पढ़ोगे नहीं मजदूर बनोगे, और मई के लास्ट में जो वो हमें समझा रहे हैं कि टोबैको यानी तंबाकू भी हमें नहीं लेना है। तो मई के लास्ट में यानी थर्टी फर्स्ट मई के दिन वो हमें ये चीज़ बता रही हैं। तो शुरू वाला दिन, लास्ट वाला दिन और मिड वाला दिन जो पंद्रह मई को हमने फैमिली वाला किया था, ये तो आपको देखो वैसे भी डायरेक्टली थोड़ा सा याद होनी चाहिए। तो ये थे फ्रेंड्स हमारे जो है मई के सभी इंपॉर्टेंट days. अब मैंने आपको कहा था कि हम रिवीजन भी करेंगे, चलिए रिवाइज़ करते हैं, थोड़ी सी ट्रिक्स भी हम लोग यहाँ पे रिवाइज़ कर लेंगे कैसे हमें याद रखना था। पहला क्या है, वर्ल्ड थायराइड डे, विश्व थायराइड दिवस की बात करें तो किस दिन ये मनाया जाता है।
इंपॉर्टेंट डे है देखिए वर्ल्ड थायराइड डे, और ये कब सेलिब्रेट करते हैं? सो हमने इसको याद पहले कैसे किया था, देखो हमने ट्रिक बनाई थी कि 25 ईयर की कोई गर्ल है जो कि माँ बन गई है, है ना, तो हमने इसको 25 से जो है वो रिलेट किया था। तो ट्वेंटी फिफ्थ मई के दिन आता है वर्ल्ड थायराइड डे, और उन्हें प्रॉब्लम थी थायराइड की, फिर उनके बच्चे जो उनका बच्चा वो उसको भी थायराइड के सिम्टम्स उसमें आए, ठीक है। तो हमने एक और इंपॉर्टेंट डे इस दिन याद किया था जो कि था friends international missing children day, ठीक है। दोनों इंपॉर्टेंट डे होते हैं 25 मई को। उसके बाद है देखिए अगला question, international nurses day 2024 was celebrated on which day. So अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस की बात करें तो नर्स को हमने कैसे रिलेट किया था कि जो हमारी माई है ना वो प्लांट की हेल्थ पे इतने अच्छे से ध्यान देती हैं जैसे कोई नर्स अपने पेशेंट पे ध्यान देती हैं। सो इसलिए एक और इंपॉर्टेंट डे होता है इस दिन international day of plant health. बारह बारह घंटों तक उसके ऊपर ध्यान देती हैं। तो देखो 12 से हमारा हो गया 12 मई, तो ट्वेल्थ ऑफ मई को होता है इंटरनेशनल नर्सेज डे। इसके बाद देखिए वर्ल्ड रेड क्रॉस डे की बात करें तो क्रॉस हमने इस तरीके से किया था और उसको फ्रेंड्स रिलेट किया था कैसे, इस तरह से, यानी 8 तारीख रिलेट करी थी, ठीक है। तो क्रॉस यानी 8 और 8 मई को बनाते हैं रेड क्रॉस डे। रेड का कलर के रेड होता है देखिए ब्लड का कलर होता है और ब्लड की कमी से होता है थैलेसीमिया। तो इस दिन जो है थैलेसीमिया डिसीज़ भी होता है, यानी थैलेसीमिया डे भी मनाया जाता है 8 मई को ही। आगे बात करते हैं प्रेस फ्रीडम डे की बात करते हैं। तो देखिए प्रेस से हमने किया था, जिससे हम प्रेस करते हैं घर में, उसकी शेप ट्रायंगुलर शेप की होती है। तो ट्रायंगल में तीन कोने होते हैं, तीन कॉर्नर्स होते हैं। तो थर्ड मई के दिन मनाते हैं press freedom day. Next world tuna day की बात करें, विश्व ट्यूना दिवस। तो ट्यूना में टी यू से हमने क्या बना दी थी, कौन सी तारीख, 2 तारीख बनाई थी। और ट्यूना होती है मछली, मछली यानी म से हमारा कौन सा महीना हो गया, मई महीना हो गया। तो सेकेंड ऑफ मे को मनाते हैं कौन सा, वर्ल्ड ट्यूना डे। नेक्स्ट आता है world no tobacco day. So हमारी माई जो है देखिए लास्ट में समझा रही है कि टोबैको हमें नहीं लेना चाहिए। लास्ट यानी थर्टी फर्स्ट मई को मनाते हैं विश्व तंबाकू निषेध दिवस। अब एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए, चले हम यहाँ पे आप लोगों के लिए दे देते हैं, इसका आंसर कमेंट करके बताइएगा। इंटरनेशनल म्यूजियम डे, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस, ये किस दिन मनाया गया? तो इसका आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। और इसी के साथ हमारे मई महीने के सभी इंपॉर्टेंट days यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं। मैं आशा करती हूँ कि फ्रेंड्स इसी वीडियो में आपको सभी इंपॉर्टेंट days याद हो गए होंगे हमारी ट्रिक्स की मदद से। अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो में फिर आप लोगों से मुलाकात होगी। Thank you so much for watching this video.